Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज में आगे बढ़ते हैं और आज के सेशन में हम 5 दिसंबर के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपको daily current affairs की इस पीडीएफ को Download करना है तो आप crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल से या फिर crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी पीडीएफ को कलेक्ट कर सकते हैं। आज के Current Affairs का सबसे पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप 2023 किसने जीता? देखिए लास्ट ईयर 2022 में फीफा वर्ल्ड कप खेला गया था कतर में। यहाँ पर बात हो रही है फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप 2023 की, जो कि हाल ही में देखिए जर्मनी ने अपने नाम किया है। यहाँ पर हम पूरी डिटेल जानेंगे कि आयोजन कहाँ पर किया गया। पहला फैक्ट तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप 2023 में इंडोनेशिया में आयोजित किया गया। फाइनल इंडोनेशिया के मनाहन स्टेडियम में खेला गया था फ्रेंड्स। फाइनल में जर्मनी ने फ्रांस को हराकर पहली बार फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप का खिताब जीता है। तो यहाँ पर फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप की विनर टीम जर्मनी हो गई और रनर अप फ्रांस की फुटबॉल टीम हो जाएगी। प्लेस पूछा जाए आयोजन का तो ये हो गया इंडोनेशिया। 2023 में इस फीफा वर्ल्ड कप में टोटल 24 टीमों ने पार्टिसिपेट किया था। सभी फैक्ट क्लियर है। अब बात करेंगे हम अवार्ड की। फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप में गोल्डन बॉल अवार्ड की बात करते हैं, जो कि देखिए टूर्नामेंट में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए दिया जाता है। तो ये पेरिस बर्नर को दिया गया, जो कि जर्मनी के फुटबॉल खिलाड़ी है। इसके अलावा गोल्डन बूट अवार्ड की बात करें, सबसे ज्यादा गोल दागने के लिए दिया जाता है, तो ये अगस्टिनो रॉबर्टो को दिया गया, जो कि अर्जेंटीना के पुरुष खिलाड़ी हैं। अब बात आती है गोल्डन ग्लव्स अवार्ड की, तो टूर्नामेंट में जो बेस्ट गोलकीपर होता है उसे ये अवार्ड दिया जाता है। 2023 के इस टूर्नामेंट में पॉल ऑर्गनी, जो कि फ्रांस के फुटबॉल खिलाड़ी है, इन्हें गोल्डन ग्लव्स अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये अंडर 17 फीफा वर्ल्ड कप है फ्रेंड्स, फुटबॉल की प्रतियोगिता है, आयोजन फीफा के द्वारा करवाया जाता है। 2023 में इंडोनेशिया में इसका आयोजन करवाया गया और इस वर्ल्ड कप का खिताब जर्मनी की फुटबॉल टीम ने अपने नाम किया है। देखिए दोस्तों, अगर आपको मंथली Current Affairs की डिटेल पीडीएफ लेना है तो आप Root एप्लीकेशन या crazy GkTrick application से Download कर सकते हैं। साथ ही आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, जहां से क्लिक करके आप ले सकते हैं। इन मंथली Current Affairs पीडीएफ में देखिए पूरे मंथ के जो सबसे ज़्यादा एग्जाम रेलेवेंट क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल के साथ प्रोवाइड किया गया है, जो एग्जाम के लास्ट टाइम रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करता है। तो एक बार जरूर क्लिक करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? भारत में इंडियन नेवी डे के रूप में हर साल 4 दिसंबर को मनाया जाता है।
तो आंसर 4 दिसंबर हो जाएगा। इस साल देखिए भारत में भारतीय नौसेना दिवस समारोह का आयोजन महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग में किया गया। अब इंडियन नेवी डे 4 दिसंबर को मनाए जाने का कारण क्या है? तो देखिए 1971 में पाकिस्तान के साथ जब युद्ध हुआ था इंडिया का, तब भारतीय नौसेना ने एक ऑपरेशन चलाया था जिसका नाम है ऑपरेशन ट्राइडेंट। इस ऑपरेशन के दौरान भारतीय युद्धपोतों ने कराची बंदरगाह पर उस वक्त हमला किया था। तो इसी के सम्मान में, इसी डे के सम्मान में हर साल 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। वर्तमान में भारतीय नौसेना प्रमुख के रूप में एडमिरल आर हरि कुमार कार्यरत है। अब अदर डे की बात करें तो यहाँ पर हमें थल सेना डे के बारे में पता होना चाहिए। यह हर साल 15 जनवरी को मनाया जाता है। और एयरफोर्स डे की बात करें तो यह हर साल भारत में 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन इंडियन नेवी डे से है, भारतीय नौसेना दिवस से है, तो यह हर साल 4 दिसंबर को मनाया जाता है। देखिए आपने आर प्रज्ञानंद के बारे में सुना होगा, भारत के ग्रैंड मास्टर है, काफी फेमस। वैशाली आर उन्हीं की बहन है फ्रेंड्स, जो कि भारत में वर्तमान में एटी फोर्थ ग्रैंड मास्टर बन गई है। ये भारत के तमिलनाडु राज्य से बिलोंग करती है। भारत की वैशाली आर ने स्पेन में fourth El Llobregat open chess tournament में एफ एम टेमर सेलेप्स को हराया है और इन्हें हराकर इस टूर्नामेंट में जीतने के बाद भारत की वैशाली आर भारत की एटी फोर्थ ग्रैंड मास्टर बन गई है। किस राज्य से बिलोंग करती है तो याद रखिएगा ये भारत के तमिलनाडु राज्य से बिलोंग करती है और आर प्रज्ञानंद की ये बहन है। इस तरह से ये चेस इतिहास की देखिए पहली ग्रैंड मास्टर भाई बहन की जोड़ी बन गई है। तो इस तरह से इंटरेस्टिंग ये हो जाता है कि ये दोनों ब्रदर सिस्टर की जो जोड़ी है फ्रेंड्स, ये चेस इतिहास में पहली ग्रैंड मास्टर भाई बहन की जोड़ी है। एक हो गए आर प्रज्ञानंद और दूसरी हो गई अब वैशाली आर। दोनों भाई बहन हैं और दोनों ही भारत के तमिलनाडु राज्य से बिलोंग करते हैं। अब यहाँ पर अगर हम भारत की प्रमुख महिला ग्रैंड मास्टर की बात करें फ्रेंड्स, तो देखिए सुब्बारमन विजय लक्ष्मी, जिन्हें आर विजय लक्ष्मी के नाम से जाना जाता है, ये भारत के तमिलनाडु राज्य से है और भारत की पहली महिला भारतीय ग्रैंड मास्टर है। इसके बाद हम्पी कोनेरू की बात करें तो ये आंध्र प्रदेश से बिलोंग करती है, महिला ग्रैंड मास्टर है और प्रियंका नुटुक्की भारत के आंध्र प्रदेश से बिलोंग करती है। और अब वैशाली आर भारत की एटी फोर्थ ग्रैंड मास्टर बनी है, जो कि भारत के तमिलनाडु राज्य की रहने वाली है। Indian Council of Forestry Research and Education की पहली महिला महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो देखिए Indian Council of Forestry Research and Education, जिसे आई सी एफ आर आई के नाम से जाना जाता है, इसकी पहली महिला महानिदेशक कंचन देवी बनी है। कंचन देवी को हाल ही में इस संस्था का डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया और इस तरह से कंचन देवी आई सी एफ आर आई की पहली महिला डायरेक्टर जनरल है। यहाँ पर यह याद रखिएगा कि यह मध्य प्रदेश कैडर की 1991 बैच की एक आईएफएस अधिकारी है, जिन्हें हाल ही में Indian Council of Forestry and Research and Education का महानिदेशक नियुक्त किया गया। देखिए, इस संस्था की बात कर लेते हैं कि यह संस्था क्या है। तो देखिए, ये भारत में फॉरेस्ट्री रिसर्च सिस्टम की एक शीर्ष संस्था है, जो कि Union Ministry of Environment, Forest और क्लाइमेट चेंज के अंतर्गत कार्य करती है। इस संस्था की स्थापना 1986 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर उत्तराखंड के देहरादून में स्थित है। यहाँ पर यह भी याद रखिएगा कि भारत में भारतीय वन अनुसंधान संस्थान का हेडक्वार्टर भी उत्तराखंड के देहरादून में ही स्थित है और Indian Council of Forestry Research and Education का हेडक्वार्टर भी देहरादून में ही है। हाल ही में कंचन देवी इस संस्था की डायरेक्टर जनरल नियुक्त की गई, जो कि इस पद को संभालने वाली भारत की पहली महिला है। नेक्स्ट देखिए, किस राज्य में मूंगफली उत्सव कड़लेकाई परिचय आयोजित किया जा रहा है? देखिए, नाम से आपको एक साउथ इंडियन लैंग्वेज की फीलिंग आएगी थोड़ी सी। तो पहले तो ये याद रख लीजिए कि कड़लेकाई परिचय एक मूंगफली उत्सव है जो कि भारत के कर्नाटक राज्य में आयोजित किया जाता है। हाल ही में कर्नाटक के बेंगलुरु में मूंगफली महोत्सव कड़लेकाई परिचय की शुरुआत की गई। ये जो आयोजन है फ्रेंड्स, ये कार्तिक महीने में आयोजित किया जाने वाला कर्नाटक राज्य का एक प्रमुख वार्षिक उत्सव है। सामान्यतः मूंगफली उत्पादन को बढ़ावा देना, मूंगफली के प्रति या इसके फसल सुधार के प्रति लोगों को जागरूक करना इस महोत्सव को मनाए जाने का मुख्य उद्देश्य है। तो कड़लेकाई परिचय कर्नाटक के बेंगलुरु में आयोजित किया जा रहा है, जो कि एक मूंगफली महोत्सव है। इसके अलावा देखिए, उगादी, हम्पी महोत्सव, गोरी महोत्सव, करागा और पत्तदकल नृत्य समारोह भी कर्नाटक राज्य में ही आयोजित किया जाता है। कड़लेकाई परिचय मूंगफली उत्सव का आयोजन भी कर्नाटक राज्य में ही किया जाता है। 82 भारतीय सड़क कांग्रेस का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो 82 भारतीय सड़क कांग्रेस का आयोजन गुजरात के गांधीनगर में 2 से लेकर 5 दिसंबर तक आयोजित किया जा रहा है। इस कॉन्फ्रेंस के दौरान सड़क दुर्घटनाओं को कैसे रोका जा सकता है, कैसे सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाई जा सकती है, इसके अलावा सड़क निर्माण में कैसे कैसे नई टेक्नोलॉजी का यूज किया जा सकता है, इन सभी मुद्दों पर चर्चा की जाती है। तो 82 भारतीय सड़क कांग्रेस का आयोजन हाल ही में गुजरात के गांधीनगर में किया गया। इसके पहले 81 भारतीय सड़क कांग्रेस का आयोजन उत्तर प्रदेश के लखनऊ में किया गया था। अब देखिए आईआरसी की बात करें, इंडियन रोड कांग्रेस की बात करें, तो ये पूरे देश में राजमार्ग इंजीनियरों की सर्वोच्च संस्था है। इसकी स्थापना 1934 में की गई थी और भारत में सड़कों का विकास उन्नत टेक्नोलॉजी के माध्यम से किया जाना इस संस्था का मुख्य उद्देश्य है। इसकी बयासीवीं बैठक का आयोजन हाल ही में गुजरात के गांधीनगर में किया गया।
इसके बाद देखिए, पाँच राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव में भाजपा ने कुल कितने राज्यों में बहुमत हासिल किया? तो देखिए, आप सभी टीवी के सामने बैठे होंगे और आप सभी को पता है कि इसका आंसर क्या है, फिर भी हम डिस्कस कर लेते हैं। आप सभी जानते हैं कि 2023 में पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए, जिनमें कौन-कौन शामिल है? मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, राजस्थान और मिजोरम। इन पाँच राज्यों में से तीन राज्यों में बीजेपी ने बहुमत से देखिए सरकार बनाई है। ये राज्य है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान। पूरा रिपोर्ट कार्ड देखते हैं एक बार, किसे कितनी सीटें मिली ये भी हम जान लेते हैं, क्योंकि अभी सीएम डिसाइड नहीं है तो सीएम की हम बात नहीं करेंगे, पर हम सीट्स की बात कर लेते हैं। तो देखिए पाँच राज्यों का यहाँ पर आपको डेटा बता देता हूँ मैं। तो सबसे पहले बात करते हैं छत्तीसगढ़ की। तो पिछली बार कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, अब बीजेपी ने देखिए 90 विधानसभा सीटों में से 54 विधानसभा सीटें जीती और बहुमत से अपनी सरकार बनाई है। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने यहाँ पर 35 सीट अपने नाम की और एक सीट एक लोकल जो क्षेत्रीय पार्टी है उसके नाम गई, जिसका नाम है जीजीपी। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर समझ में आ गया बीजेपी को मिली है 54 सीट्स। फिर आता है मध्य प्रदेश, 230 सबसे ज्यादा विधानसभा सीटें पाँचों राज्यों में से यहीं पर है, जिसमें बीजेपी ने एक सीटें अपने नाम की, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने छाछठ सीटें यहाँ पर जीती है। यहाँ पर भी बीजेपी ने बहुमत की सरकार बनाई। और फिर राजस्थान में बीजेपी ने 199 सीटें में से 115 सीट अपने नाम की, बहुमत देखिए 100 या 101 पर मिल जाता, बहुमत चाहिए 50% प्लस पर, तो इजीली मिल जाता 100 सीट पर। ठीक है, तो 115 सीटें बीजेपी ने जीती, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने 69 सीट अपने नाम की है। इसके बाद तेलंगाना की बात करें तो यहाँ पर कांग्रेस ने बहुमत से सरकार बनाई, 119 सीटों में से 64 सीट्स यहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस ने जीती। यहाँ पर बीजेपी ने केवल 8 सीटें जीती। तेलंगाना की पार्टी बीएचआरएस ने 39 सीट्स यहाँ पर अपने नाम की है। अब मिजोरम की बात कर लेते हैं, चार राज्यों का तो हमको पता चल गया। मिजोरम की बात करें तो 40 सीट है फ्रेंड्स मिजोरम में। वहां की एक क्षेत्रीय पार्टी ZPM ने 27 सीट अपने नाम की और ये यहाँ पर सरकार बनाएगी। मिजो नेशनल फ्रंट ने यहाँ पर 10 सीट अपने नाम की है फ्रेंड्स। भारतीय जनता पार्टी मतलब बीजेपी ने 2 सीट और इंडियन नेशनल कांग्रेस ने एक सीट मिजोरम में अपने नाम की। इस तरह से तीन राज्य ऐसे हैं जहां पर बीजेपी पूर्ण बहुमत से अपनी गवर्नमेंट बनाएगी और इसके अलावा तेलंगाना में कांग्रेस की बहुमत की गवर्नमेंट बनने वाली है और मिजोरम में जोरम पीपल्स मूवमेंट के द्वारा गवर्नमेंट बनाई जाएगी। तो ये पाँच राज्यों के चुनावी नतीजे हैं। सीएम जब बनेंगे, अनाउंस हो जाएँगे, तब हम सीएम की बात करेंगे, पर अभी यहाँ पर केवल रिजल्ट की बात की गई है। अगला है, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी द्वारा किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2023 घोषित किया गया? तो देखिए ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का आपने नाम सुना होगा, उसी यूनिवर्सिटी के द्वारा ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का भी प्रकाशन किया जाता है। 2023 में इस डिक्शनरी के द्वारा रिज वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर 2023 चुना गया।
आंसर डी हो जाएगा। देखिए रिज वर्ड का हिंदी ट्रांसलेशन देखने जाएं तो चार्म या अट्रैक्शन रिज वर्ड का हिंदी मीनिंग होता है, मतलब आकर्षण, सीधा सीधा उसका मतलब है आकर्षण। तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर 2023 से रिज वर्ड को सम्मानित किया गया। इसके अलावा देखिए अदर डिक्शनरी के जो वर्ड ऑफ द ईयर हैं उनको भी एक बार देख लेते हैं। तो कॉलेज डिक्शनरी के द्वारा एआई वर्ड को 2023 के लिए वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया गया। कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने हेलुसिनेट वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया था और मरियम वेबस्टर डिक्शनरी ने ऑथेंटिक वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर 2023 घोषित किया था। और अब ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने रिज वर्ड को 2023 के लिए वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया। हाल ही में रवि गुप्ता को किस राज्य का पुलिस महानिदेशक नियुक्त किया गया? पुलिस महानिदेशक मतलब डीजीपी की बात की गई है फ्रेंड्स। तो हाल ही में रवि गुप्ता को देखिए तेलंगाना राज्य का नया डीजीपी नियुक्त किया गया है। इनके पहले तेलंगाना के डीजीपी के पद पर अंजनी कुमार थे, लेकिन चुनावों में आचार संहिता उल्लंघन के कारण उन्हें इस पद से निलंबित कर दिया गया था, जिसके बाद भारतीय पुलिस सेवा के वरिष्ठ अधिकारी रवि गुप्ता को तेलंगाना का नया डीजीपी नियुक्त किया गया है। इसके अलावा देखिए रवि गुप्ता वर्तमान में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के महानिदेशक के पद पर भी हैं और अब ये तेलंगाना राज्य के नए डीजीपी बनाए गए। डीजीपी की बात करें फ्रेंड्स तो ये राज्य पुलिस का सबसे बड़ा अधिकारी होता है, जिसे डीजीपी मतलब डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के नाम से जाना जाता है। ओके, इसके बाद आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए। चर्चा मेरा अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन की बात करें फ्रेंड्स तो इसका हेडक्वार्टर लंदन में स्थित है, जो कि यूनाइटेड किंगडम में आता है। आंसर भी हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, हाल ही में यूनाइटेड किंगडम में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन की 33वीं बैठक के दौरान भारत को 2024 और 25 के लिए ग्रुप बी स्टेट के तहत इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन की परिषद में फिर से चुना गया है। इस ऑर्गेनाइजेशन में भारत की उपस्थिति इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत इस ऑर्गेनाइजेशन में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री व्यापार में सर्वाधिक रुचि रखने वाले 10 राष्ट्रों की श्रेणी में आता है। तो अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन मतलब इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन की 33वीं बैठक का आयोजन हाल ही में यूके के लंदन में आयोजित किया गया, जहां पर इस संस्था का मुख्यालय भी स्थित है। भारत की ओर से देखिए यूनाइटेड किंगडम में भारत के उच्चायुक्त विक्रम दोराई स्वामी ने इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन की 33वीं बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। अब देखिए आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि एक्चुअल में ये संस्था काम क्या करती है। तो देखिए international maritime organisation United Nation की विशेष एजेंसियों में गिनी जाती है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय समुद्री क्षेत्र के लिए नियम या कानून बनाने का कार्य करती है। इस संस्था की स्थापना 1958 में की गई थी। किटेक लिम, जो कि दक्षिण कोरिया से आते हैं, इस संस्था के सेक्रेटरी जनरल के पद पर हैं। हेडक्वार्टर जो कि अभी हमने डिस्कस किया, ये लंदन में स्थित है।
क्लियर? तो यहाँ पर देखिए हमने 5 दिसंबर 2023 के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए आज की फैक्ट्री शीट में जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक के सभी Current Affairs को वन लाइनर में हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। पहला देखिए, ब्राजील अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पूर्ण सदस्य बना है। 6 फरवरी 2023 को रिकी केस, जो कि म्यूजिक कंपोजर है, इन्होंने प्रतिष्ठित ग्रेमी अवार्ड 2023 जीता है। 7 फरवरी 2023 को तेलंगाना ने भारत के पहले नए गतिशीलता केंद्रित क्लस्टर की घोषणा की है। इसके बाद 7 फरवरी 2023 को ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला पहला नगर निकाय इंदौर नगर निगम बन गया है। नेपाल क्रिकेट एसोसिएशन ने मोंटी देसाई को मुख्य कोच नियुक्त किया। दुग्ध उत्पादन के मामले में दुनिया का नंबर वन देश भारत बन गया है। नई दिल्ली में हाल ही में मूर्तिकला पार्क का इनोग्रेशन किया गया। 8 फरवरी 2023 को म्यांमार और रूस के मध्य में परमाणु ऊर्जा विकसित करने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। इसके बाद 8 फरवरी 2023 को टीसीएस दुनिया की सबसे प्रशंसित कंपनियों की सूची में शामिल की गई और 8 फरवरी 2023 को पाकिस्तान के खिलाड़ी कामरान अकमल ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की थी। सभी वन लाइनर इंपॉर्टेंट है जो भी यहाँ पर हमने डिस्कस किए हैं। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो Current Affairs हमने डिटेल में समझा था उसे हम एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। पहला देखिए, वर्ल्ड डिजिटल कॉम्पिटिटिवनेस रैंकिंग 2023 में भारत 49वें स्थान पर है। चर्चित तूफान मिचोंग का संबंध हिंद महासागर से है। हाल ही में राजस्थान के जैसलमेर में 115 मिलियन वर्ष पुराने शार्क जीवाश्म खोजे गए। सिक्स्थ अंतर्राष्ट्रीय लघु फिल्म महोत्सव का आयोजन वाराणसी में किया जा रहा है। राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस 2023 की थीम की बात करें तो यह sustainable development for a clean and healthy planet है। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस द्वारा जारी की गई world wide cost of living index 2023 में विश्व का सबसे महंगा शहर सिंगापुर बन गया है। चर्चित फिल्म सेम बहादुर मेघना गुलजार के द्वारा डायरेक्ट की गई। इसके बाद इक्यानवीं इंटरपोल महासभा का आयोजन हाल ही में ऑस्ट्रिया में किया गया। प्रोजेक्ट लॉयन के तहत गुजरात के बरदा वन्यजीव अभ्यारण्य में एशियाई शेरों को बसाया जाएगा। और लास्ट देखिए, हाल ही में खोजी गई एक नई प्रजाति पेनकोरियस सेबेस्टियानी मकड़ी की एक नई प्रजाति है। तो ये सभी ऐसे Current Affairs हैं फ्रेंड्स जिन्हें हमने लास्ट डे के सेशन में डिटेल में समझा था। अब आ जाइए आज के लिए आप सभी के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे देख लीजिए। फीफा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कमेंट में जरूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
इसके अलावा दोस्तों, आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए crazy GkTrick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।